Good morning everyone, in the chain of my lectures on organometallic compounds, this is my second lecture and I'll discuss the chemical reactions of Grignard reagent, अर्थाथ Grignard Abhikarmak की Dacynic Abhikriya हैं. जैसा कि हमने अपने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि जो Grignard reagent है यह अत्यांत क्रियाशील योगेक है, these are highly reactive compounds, इनकी अत्याधिक क्रियाशीलता के कारण ही इनका संशलेशन शुष्क एथर माध्यम में किया जाता है, we prepare them in dry ether medium, क्योंकि यह वातावरण की जो नमी है या water vap papers के साथ भी क्रिया करके decompose हो जाते हैं, इनकी अभिक्रियाओं को दो प्रकार में बाढ़ सकते हैं, नाभिक इसने ही प्रतिस्थापन अभिक्रियाए या nucleophilic substitution reactions, दूसरी नाभिक इसने ही योगात्मक अभिक्रियाए या nucleophilic addition reactions, पहले हम पढ़ेंगे nucleophilic substitution reactions, जैसा हमने पढ़ा था कि इनमें जो एलकाइल ग्रूप है वो electropositive magnesium metal के साथ जुड़ा हुआ होता है, तो इस दुरूविये सैसायोजगबन या polar covalent bond के विशमांश विखंडन या heterolytic fission द्वारा एक carb anion का निर्मान होता है, और ये negatively charged carb anion किसी भी नाभिक्स नहीं या nucleophil से जूड स अधा जो grignet reagent है ये सक्रिय हाइड्रोजन यूप्त या हैलोजन यूप्त यूगिकों के साथ nucleophilic reactions देते हैं, अब हमको समझना होगा कि what are active hydrogen compounds या सक्रिय हाइड्रोजन यूप्त यूगिक क्या होते हैं, active hydrogen is that atom of hydrogen which is attached with more electronegative atom for example oxygen, nitrogen और sulfur active hydrogen यूप्त यूप्त यूगिक होते हैं वो बहय यूगिक होते हैं जिसमें कि hydrogen atom किसके साथ attached होता है अधिक रिण विद्धिती परमानू के साथ attached होता है उधारन के लिए oxygen, nitrogen और sulfur, जिसके कारण क्या हो जाते हैं, ये highly polar हो जाते हैं, ध्रूबिय हो जाते हैं और इसके too unstable and highly reactive और इसके करण क्या होता है कि रासायनिक अभिक्रियाओं में ये एक proton के रूप में प्रतक होते हैं, they leave as a proton during chemical reactions, इनको हम commonly acidic hydrogen भी कहते हैं, अथा हम क्या निशकश निगाल सकते हैं कि active hydrogen यूप्त यूगिक, वे यूगिक है, which are able to give a proton, जो एक proton देते हैं रासायनिक अभ अभिक्रियाओं में, अब हम देखेंगे कि active hydrogen यूप्त यूगिकों के साथ क्रिया करके, जो ग्रिगनर्ट रिएजन्ट हैं, वो क्या करते हैं, वो हमको corresponding alkane देते हैं, अब हम ने अभी जैसे पढ़ा कि active hydrogen यूप्त यूगिक कौन से होते हैं, जो कि अधिक रिण्व दिती या highly electro negative atoms, जैसे कि nitrogen, oxygen और sulfur आधी के साथ जुड़े होते हैं, तो हम क्या सकते हैं कि water, alcohol, ammonia, amines, etc. ये कैसे हैं, active hydrogen यूप्त यूगिक हैं, और ये जब ग्रिगनर्ट रिएजन्ट के साथ रियाक्ट करते हैं, तो कुछ एक एक एक्जाम्पल्स हम पढ़ते हैं, कि हमको corresponding hydrocarbons म करवाते हैं, तो हमको ethane मिलता है, इसी प्रकार से यदि हम methyl magnesium iodide की reaction, alcohol से करवाएं, तो हमको methane मिलेगा, alcohol भी क्या है, hydrogen atom इसमें oxygen से जुड़ा है, तो ये कैसा hydrogen है, सक्रिय hydrogen है, इसी प्रकार से हम कुछ और उधारन देख सकते हैं, जैसे ethyl magnesium bromide की reaction, यदि ammonia से कराएं, तो ammonia भी कैसा योग एक है, active hydrogen योग एक है, तो हमको ethane मिलता है, इसी प्रकार से primary और secondary amines के साथ भी क्रिया गरके हमको corresponding hydrocarbons प्राप्त होते हैं, for example, ethyl magnesium iodide की reaction, यदि हम primary amine से करवाएं, तो ethane मिलेगा, इसी प्रकार से methyl magnesium iodide की क्रिया, यदि हम secondary amine के साथ कराएं, इसमें भी क्या है, एक active hydrogen atom उपस देता है, तो हमको methane प्राप्त होता है, अब इसी प्रकार से एक और उधारन में हम देख रहे हैं कि जो ethyl magnesium bromide है, इसकी reaction यदि हम propine के साथ करवाएं, तो हमको ethane मिल रहा है, यहाँ पर एक बात important है, कि ग्रिगनाग, रियजन, इसितिलीन, अध्वा किसी 1-alkine क साथ तो क्रिया करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि इनका जो hydrogen पर्माणू है, वो कैसा है, active hydrogen पर्माणू है, लेकिन alkenes के साथ अभी क्रिया नहीं करते हैं, क्योंकि alkenes का हम जानते हैं कि जो hydrogen पर्माणू है, वो active hydrogen पर्माणू नहीं होता, अब यदि किसी unsaturated alkyl halide के साथ ग्रिगनाड रियेजन के अभिक्रिया करवाएं तो active hydrogen युक्त यॉगिक के साथ करवाने पर हमको unsaturated hydrocarbons प्राप्त होते हैं उधारन के लिए vinyl magnesium bromide की reaction यदि हम करवाएं किसके साथ किसी primary amine के साथ करवाएं तो हमको ethene मिलता है अब यदि methyl magnesium halide का प्रयोग किया जाए तो किसी यॉगिक में present तेक active hydrogen atom के लिए quantitative रूप में एक मोल मिथेन बनेगा तो इस reaction का बहुत important हो जाती है यह reaction और इसका उपयोग हम carbonic यॉगिक में organic compounds में विद्देमान OH, NH2, SH जैसे active hydrogen यूप जो groups हैं उनका estimation करने के लिए कर सकते हैं और estimation की इस विदी को हम Z.A.Witnov's method कहते हैं अब ये तो हुआ reaction of Grignard reagent with the compounds having active hydrogen atom अब अगला जो lecture होगा उसमें हम Grignard reagent की reactions पढ़ेंगे with the compounds having halogen atoms Thank you, have a nice day